नमस्कार मैं हूँ ससी आये जर्गां की टॉप 25 फर्मों खबर जानते हैं कुरोना वायरस से दुनिया बुरी तरह से जूज रही है और 20 वेस्ट की वैक्सिन बनाने की दोड़ में लगा हुआ है दुनिया की सबसे बड़ी टिका निर्माता कपनी सीरम इंस्च्चूट के सीयो अधर पुनावाला का काना है कि दुनिया में अगले 20 साल तक कुरोना का संक्रमन होता रहेगा और तब तक कोबी-19 के टिके की जरूरत रहेगी वैपसाइट से बाच्चीत में पुनावाल ने कहा कि इतियास में ऐसा कभी नहीं देखा गया है कि कि किसी टिके की जरूरत एक ही बार में खतम हो गई हो जारखंड से मांसुन की वापसी के साथ ही पुरे राजे में ठंड का एसास होने लएगा राजधानी राची से या लोट चुका है और एक दो दिन में पुरे जारखंड से मांसुन की विदाई हो जाएगी इसके पहले ही राची समेथ पुरे जारखंड में ठंड ने दसक दे दिया है आपमान अभी समाने से थोड़ा उपर है लेकिन जल्द ही या समाने से नीचे जाने वाला है मौसम केंद्र के मुताविक 23 से 29 अक्टूबर के बीच निम्तमतापमान उनाई से तेशडीरी के बीच रहने की उमीद है कुरोना के कारण राजय के सभी सरकारी वर नीजी अद्योगीक प्रसिक्षन सस्थान बंध है 36-16 के कोर्स पूरा नहीं हो पाये हैं लेकिन नौमबर में इसकी परिक्षा लने की तेयारी है भारत सरकार के प्रसीक्षन महानीदे साला ने नवंबर महीने के दोसरे सप्ता में परिख्षा के त्यारी करने के निर्देश संस्थानों को दिये हैं बता दे कि परिख्षा ओफ लाइन ही हो सकती है राची में पुलिस जवानों और अधिकारियों को हतियार की कमी और उनकी खामियाद दूर करने और जाच के लिए सुक्रोवार को कोट अफ इनक्वाईरी अविजित की गई राची पुलिस लाइन में अविजीत इंक्वाईरी में हथियारों से सम्मंदित सिकायतों का निप्टारा किया गया बता दे कि मौके पर डेर सो से ज़्यादा पुलिस जवानों और पताधिकारी मौजूद रहे कई पुलिस पताधिकारियों पर आरोप था कि ड्यूटी के दरान हथियार का सही तरीका से इस्तिमाल नहीं करते हैं और लापरवाई के वज़े से नुक्सान भी हुए है काके डेम को लेकर 21 दिनों से चल रहा धरना समाप्त काके डेम को बचाने और बारा गाओं के विस्थापित मचुआरों को रोजगार दिलाने के मांग को लेकर 21 दिनों से जारी अनिस्चित कालिन धरना सुक्रवार को समाप्त हो गया पेजन एवाम स्वस्ता विभाग के मंत्री मिथले स्ठाकूर काके डेम के पास दारना अस्थाल पर पहुँचे और आंदोलन कारियों को बताया कि सरकार काके डेम के सुंदरी करण और अतिकरवन मुक्त करने का खाका तयार कर रही है मुराबादी में आरक्षियों का धारना समाप्त जार्खन परदेश कॉंग्रेस कमेटी के अध्यक्ष डक्टर रामेशवर उराओ द्वारा गठित पार्टी की उचस्तरीय समीती के सदस्यों ने सुक्रवार को मुराबादी में धारना पर बैठे जारकण ससस्त पुलिस समान अरक्षि के प्रतिनीदी मंडल से मुलकात की उनकी मांगों के समर्थन में सरकार से बाद चीत कर समस्या के समधान का भरुसा दिलाते हुए धारना को समाप्त कराया गरामिन विकासकार मंतरी अलमगीर अलम को पत्र लिखक सोना हातु परखन में परधान मंतरी गराम सड़क योईना के तहत आट दसमलो साथ पाँच किलोमेटर पात निर्मान में घटिया गुनवाता और अन्यमित्ता की उच अस्तरिये जाच की मांग की गई है यह मांग जार्खन परधेस कॉंग्रेस कमिटी के कारेकारी अध्यक्स केसो महतो कमलेश ने की है पंचाज सचीव अभियार्थियों का अन्सन समापते 45 सच्चियों के चैनित अभ्यार्तियों के प्रतिनिधियों के साथ कॉंग्रेस की उच अर्थरिय समीति के सदस्यों के साथ काफी दरी तक चली वारता के बाद छत्राओं को मना कर अंसन तुड़ाया गया मुख्य मंत्री हमन्सुरे ने कहा कि भाजपा की रहुबर सरकार का बाकाया 5514 को रुपए था तब केंद्रे ने एक पैसा नहीं कटा पिछले दस माह में हमारा बाकाया केवल 1313 को रुप बना जिसके विरोध हमने 741 को चुका दिया फिर 1400 को रुपए से अधिक क्यों कटा गया उन्होंने कहा कि जारकान में भाजपा और आईसू के बारा संसत आज इस टुगला की फर्मान पर चूप बैटे हैं मुख्य मंत्री ने यह बाते ट्वीट की है अड़ाई हजार जवानों की बनेगी मेडिकल बुक राची पूलिस ने जवानों की सुरक्षा को देखते हुए एक नई पाल की सुरुवात की है जिला बुल में तैनात अड़ाई हजार पूलिस कर्मियों की मेडिकल बुक तयार की जा रही है पूलिस लाइन और जिला के SSP और City AC कर्याले में इस बात की जनकारी रहेगी कि कोवन जवान किस बिमारी से ग्रसित है जो जवान किसी बड़ी बिमारी से ग्रसित होंगे उसे पूलिस विभाग के द्वारा कड़ी ड्यूटी नहीं ली जाएगी जार्खन में 435 नहीं संक्रमितोग पुष्टी हुई जो राची से 103, बोकारो 65, चत्रा पांच, देवगर 28, धनबाद 24, दुमका 10, पूर्वी सिमूँ 36, गड़वा 6, गिरीडी 5, गोड़ा 16, गुमला वाहजारी बैक से 11, 11, जामतरा 14, खुटी 29, कुडारमा 1, पलामु 9, सिम्डेगा 3, 25, in se 46, मिले हैं, जार्खन में कुल संक्रमितोग संख्या 99, 1045 है जबकि 92, 128 लोक स्वास्थ हुए और 862 की मृति हो गई, भारत में कुल संक्रमितोग संख्या 78,ワक 13,668 है जबकि 7,13,579 लोक स्वास्थ हुए और 1,717,992 की मृति हो गई, भारत मे जारखन में सुक्रवार को 3 की मौत हुई है जो जमसेदपूर से 2 अगोडा से 1 की मौत हुई है सुक्रवार को 499 मरीज सुष्थ भी हुए है सुष्थ मरीज इस परकार है बोकारो 27, देवगर 28, धरबाद 26, दुमका 1, जमसेदपूर 50, हजारीबाद 26, जामतरा 5, खोटी 25, कोडारमा 34, लाते आर बारा, राची 169, साहिवगन से 2, सराय केला 15, वपाच्मी सिवों से 3 मरीज राजे में स्वश्थ हुए है बता दे कि जार्खन में सुक्रवार को 28,162 सेंपल की जाच हुई है, जिसमें 1.54 फिश्थ दी यानि कूल संक्रमी 435 मरीज मिले है जार्खन में 10 लाख पहुँचा मनरेगा में कारेरा स्रमी को काह कड़ा जार्खन के गरामिन छेत्रों में मनरेगा के तहट काम वहया कराने के साथ साथ परिसंपतिया स्रीजन की दोहरी मंसा से सुरू की गई योजनाव के सार्थक परिणाम दिखने लगे है राज में 22 अक्टूबर को मनरेगा के अंतरगत काम करने वाले स्रमी को काकड़ा 9,69,000 तक पहुँच गया है जो की अब तक का सर्वधिक आकड़ा है इतना ही नहीं मनरेगा के कार्यों की गती देने के लिए गत 18 सितंबर से सुरू कियेगा विसेज अभियान के भी सार्थक परिणाम आया है ऑनलाइन प्रसिक्षन में रूची नहीं दिखा रहे सिक्षक भारत सरकार दोरा कराये जा रहे हैं आनलाइन पर सिक्षन में राजे के सरकारी स्कूलों के सिक्षक रूची नहीं ले रहे हैं इसमें जीला वा परखंड अस्तर के पतादिकारियों की लपरवाई भी सामने आ रही है इस्ति यहार की निश्ठा कारेकर्म के तहत 45.705 सिक्षको में 13940 सिक्षको नहीं अभी तक 15 दिनों का कोर्स पूरा किया है अनाज वित्रन में गर्बारी करने वाले 142 रासन डिलरो कि जाच अनाज बित्रन में गड़वरी करने वाले राची जीले के 142 रासन डिलरों की जाज की जाएगी सभी डिलरों से पिछले 6 माह का अनाज उठाओ और बित्रन का बेवरा मांगा गया है इसके साथ ही इलाके के लोगों से भी बात चित कर जनकारी ली जाएगी इसकी जाज के लिए उपायूक ने विसेश टिम का गठन किया है मैट्रिक इंटर संसोधित सिलेबस डेल माबाद भी जारी नहीं राज्यक के सरकारी स्कूलों के छादर शत्राओं का संसोधित सिलेबस दुरगा पुजा के बाद जारी होगा अब तक इसे राज सरकार की मंजूरी नहीं मिल सकी है सिक्षकों ने एक सब्ता में सिलेबस संसोधित कर सिक्षा बिभाग को सोब दिया था लेकिन बिभाग पिछले डेल महीना में इसे मंजूरी नहीं दे सका है संसोधी सिलेवस जारी होने के लिए सरकार की मंजूरी अवस्यक है बता देगी सिक्षा मंत्री जगनात मतों पिछले महीना से अस्वस चल रहे हैं ऐसे में प्रस्ता प्रमुक मत्री के समती अवस्यक है। रूप लगाएगा यहाँ जो तीन बर्स में फल देना प्रारम करेगा। राज में दुरगा पुजा के दोरान सुरक्षा की लिहाई से जार्खन परसासर ने पूरी तरह से कमर कसली है। पुलिस मुख्याले ने राज यक के सभी एसपी को भी से सतरकता बरतने के निर्देश दिये हैं। राज में विभीन जीलों में 15,000 से अधिक जवानों की तैनाती की गई है। इसके अलावा होमगाट के 5,000 जवानों की भी तैनाती होगी। पुलिस सुत्रों ने बताया कि पिरता के मुताविक हुआ अपने माता पित्ता की मरजी से 21 अक्टूबर की रात करीब 8 बजे अपने दो दोस्तों के साथ घर से कहीं जा रही थी। जार्खन में क्रोना से मरने वालों में अधिकतर बुजूर्ग लोग सामीली थाएं। बतादे की 75 फिर्दी से अधिक लोग 50 साल से अधिक के हैं। दूर्गा पुजा के दोरन विदी बेवस्था को बनाए रखने के लिए राची जिला पर साथन ने राची को 10 जोन में बाट कर 282 दंडा अधिकारियों की प्रतिन्युक्ति की है। जारखन की हमन सुरेन सरकार ने 16 पुलीस उपाधिक चर्ट DSP रैंक के अधिकारियों का टांसपर अडर वापस ले लिया है। मोख्य मंत्री ने उर्जा विभाक के भरष्ट पता अधिकारियों के खिलाफ एफायार करने की प्रस्ताव को मजूरी दे दिया है। इन परपद का दुरुपयों कर भष्ट चार करने का अरोफ है। आज के लिए बस इतना ही तो वीडियों को एक लाइक कर अपने दूस्तों साथ सेर करें। साथ साथ आप हमें कोमेंट बक्स में अपना फीड़वेक अवस्दे थैंक्यू।